सब्सक्राइब दोस्तों वेलकम टू गुर्णाना केवर्स आप सबका बहुत स्वागत है जो दोस्त नए जुड़ रहे हैं गुर्णाना केवर्स के परिवार में उनके लिए छोटी सी इंफरमेशन दोस्तों दिस इस यूर ओन चैनल आपका खुद का प्लैटफॉम है जहां कम तरष आप रिक्वेस्ट सेट है और मैं वीडियो तीयार करके आपके सारे हैं इसी लास्ट रिक्वेस्ट जो हाइँ ती आज उसके बात करेंगे we'll talk about Addison's disease today. Addison's disease की बात करेंगे क्या होता है, क्यों होता है, क्या लक्षन है, पहचान क्या है and the homeopathic perspective behind it. Homeopathia यहां, कहां मदद करती है. Last couple of जो requests आई है ना, वो काफी actually critical disorders की बात की है. Polycythemia की एक request आई थी last video that is also a difficult disease to manage. Aisी Addison's disease है. यह कुछ ना, lifestyle disorders कहें लें, जो हमारे basic metabolic process पे affect करते हैं. आये बात करते हैं, Addison's disease की उसकी basic जानकारी जुरूर लेंगे, क्योंकि यह जो डिकते हैं, यह जो बीमारी हैं, इनकी basic जानकारी होनी बहुत ज़रूरी है. They are not ordinary diseases. Before you come to the treatment part. And I share और यह बहुत ही सर्व भाश्या में, simple to understand भाश्या में बात करेंगे. दोस्तों, हमारे body के अंदर, कुछ ऐसी functions परफॉर्म करते हैं, लग-लग organs. लेकिन उनको भी regulating एक mechanism रहता है, जो उन पर पर परभाव डालता है, कि किस समय वो process को fast करना है, किस समय स्लो करना है, ऐसे कुछ chemical secret होते हैं, कुछ ऐसे chemical messengers रहते हैं, जिने हम hormones का नाम देते हैं, right? Hormones जो है, वो regulate करते हैं, हमारे body के various functions को. ठीक है? इन शॉर्ट बात करें, जो हमारे renal glands है, the kidneys, उनके उपर स्थित रहते है, एक छोटा सा gland जिसको बोलते है, अब नाम से ही है, adrenal means just above the kidney, बहुत small adrenal glands रहते हैं, वो कुछ बहुत ही महतपून hormones secret करते हैं, जो कि regulate करते हैं, हमारे body के functions को. अगर उन hormones में, उनके secretion में बदलाव आ जाए, बढ़ जाए, बढ़ जाए, तो इससे हम Addison's disease का नाम देंगे, दोस्तों, जो adrenal glands है, ये दो बहुत ही महतपून hormones secret करते हैं, एक है cortisol, दूसरा है aldosterone, थोड़ सी basic जनकारी लेंगे, बहुत simple भाशा में, क्योंकि इसकी जानकारी जूरी देन विल अर्राइब आवर destination, cortisol एक बहुत ही महतपून hormones है, secreted by the adrenal gland, जो cortisol है, hormone, उसका बहुत ही महतपून, a very important function is, to help the body in the time of stress, कैसे हमारी body act करेगी, in the time of stress, कैसे वो रिस्पूंड करते है stress को, महा cortisol का बहुत ही महतपून रोल है, और सो जोसो हमारी body, कैसे यूज करते है, काब्स, प्रोटीन, और फैट्स, इस पे भी ये भी कोटिसोल के लेवल पे निरवर करता है, very important function in the other one, and thirdly, it maintains the normal blood pressure, and cardiovascular functions, दोस्तो जो अल्डोस्टिरोन है वो किड्नीस की help करता है, to maintain the, to regulate the level of salt, the amount of salt and potassium, और इस वज़े से वो उसका direct असर रहता है blood pressure पे, उसको maintain करके रखना है, blood volume को maintain करके रखना है, and normal blood pressure को maintain करके रखना है, that's the function of aldosterone, अब अगर किसी कारण से, cortisol की मत्रा कम बन रही है, the adrenal gland is secreting less of cortisol, कम है न, क्या हो जाएगा, hypo-cortisolism, यही है Addison's disease, primary adrenal insufficiency का नाम भी दिया जाता है दोस्तों, यह न, cortisol की मत्रा काफी कम हो जाती है, कुछ हथा का अल्डोस्टूण भी कम हो जाता है, that happens in Addison's disease, आएए कुछ सिम्टम समझें, अब देखे, cortisol कम बन रहा है, stress hormone is diminished, क्या होगा, सिम्टम में क्या आएगा, सबसे पहले जैसे न, भूख कम हो जाएगी, loss of appetite हो रहेगा, ठीक है, उसके वजए से, weakness रहेगी, muscular weakness रहती है, fatigue रहता है, बहुत extreme exhaustion, बहुत जादा थकान, नॉर्मल से बहुत जादा, weight loss हो जाएगा in the long run, irritability रहती है, fatigue बहुत बढ़ जाता है, फिर nausea, गवराहाथ, बेचैनी, उल्टी भी आ सकती है, vomiting हो जाती है, abdominal pain होता है, with diarrhea, these are very common symptoms, blood pressure गिरना शुरो हो जाता है, दोस्तो, DP बहुत लो हो जाता है, in certain cases में, बंदर depression तक चला जाता है, depression में चला जाएगा, not controlled, the symptoms are not taken care of, timely, अच्छा, इसमें न, hyperpigmentation of the skin, यह रहता है, जैसे न, discoloration हो जाती है, लेकिन यह जैसे, हमने में लासमा की वीडियो में बात किया था, यह होता है, on certain parts of the body, which are not exposed to the sun, जो, exposed नहीं है, पार्ट्स, वहाँ पे भी hyperpigmentation हो जाती है, discoloration हो जाता, अच्छा, विटी लिगो, यह लिगो डमा के cases, यह भी दिखते हैं दोस्तों, अगर Addison's disease अंदर है तो, आए दोस्तों कारण समझें, क्यों होता है, what are the causes, क्यों होता है Addison's disease, primary adrenal insufficiency नाम दिया गया ना, mostly that is the reason, उसमें विदा 70% कारण क्या रहता है, that is autoimmune disease, खुद का ही immune system, adrenal glands पे attack कर ले समझो, उसको identify नहीं कर पाता, जिस वज़े से यह symptoms आते हैं, यह दिखते हैं रहती हैं, अच्छा, there are certain long lasting infections, कहीं हैं इस्ते infections हैं, जो लंबी चलती हैं, for example, tuberculosis, अगर TB की दिखत है, कोई HIV का case है, उसमें, अच्छा, कि फंगल इंफेक्शन रहती हैं, जो की chronic हो जाती हैं, लंबी चलती हैं, अगर यह uncontrolled रहें, लंबी चलती हैं, लंग लास्टिंग रहती हैं, that can be another cause of Addison's disease, ठीक है, अच्छा, जैसे मैंने कहा, primary adrenal insufficiency is the main, mostly that is, जाने कि, adrenal gland में कुछ नुक्स है, इसमें भी एक possibility हो सकती है, कि adrenal gland जैसे ना, परोपरली डवलपीन हुआ, दूरिंग ना, वो परोपरली बना ही नहीं है, second ही हो सकती है, जैसे कि वो बन गया है, adrenal gland is there, लेकिन वो इसमें बना नहीं रहा है, and third possibility is that, जैसे बिमारियां है, जिस वज़े से adrenal gland ना, डैमेज हो गया, डिस्ट्रप्ट हो गया, खतम हो गया, primary adrenal insufficiency, अच्छा, ऐसे ने secondary भी रहता है, adrenal insufficiency, secondary माने, जो adrenal gland के साथ, direct link में नहीं है, लेकिन हाँ, for example, the pituitary gland, the master gland, जो ACTH, hormone secrete करता है, switch का काम करता है, on-off के, adrenal अपना cortisol, release करेगा, या नहीं करेगा, pituitary has a control of that, अगर वहाँ दिक्कत है, that is secondary, कहने, adrenal insufficiency, ऐसी tertiary रहती है, tertiary adrenal insufficiency, अगर दिक्कत है, hypothalamus पे, अच्छा, इसको डाइग्नोस कैसे करें, देखें दोस्तों, physical experience है, examination है, and case taking है, देखें, certain blood tests भी है, जैसे न, sugar की मत्रा कम हो गई है, blood में, अगर sodium की मत्रा कम हो गई है, potassium बढ़ सकता है, they are an indication towards Edison's disease, फिर WBCs रहते हैं, जैसे eosinophils हैं, या lymphocytes हैं, उनकी मत्रा बढ़ जाएगी ब्लोड में, right, then also metabolic acidosis, blood की न, acidity बढ़ गई है, because eldosterone की मत्रा कम हो गई, there's another, you know, hormone, that the adrenal gland makes, दोस्तो, with this basic information, थोड़ी understanding हो गई, अब Edison's disease की, आईए बात करते हैं उन पैते की, बहुत महत्मून दबाएं हैं, जो यहां difficult symptoms को manage करेंगे, हमें रहा दिलाएंगी, the very first and the best medicine is adrenaline, इसको adrenaline भी कहते हैं, adrenaline basically, इसका main action रहता है, on the sympathetic nerve endings, जो sympathetic endings रहती हैं, उनको stimulate करती है, जिस वज़ए से, peripheral arterioles है, वो constriction शुरू हो जाएगी, वो स्रिकोडन शुरू हो जाएगी, और ultimately, इसकोड बढ़ना शुरू हो जाएगा, दोस्तों, डोज़ज की बात करें, यह शुट बीवन आईएले न लो प्रतेंस, 6 CHS अविलेबल, 12 B है, 30 B है, depending on the severity of the symptoms, let your physician decide, लेकिन, adrenaline undoubtedly, दोसरी मेहतो को न लबा है, Iodum, Iodum, यह आप यह आपक्त करती है, especially the endocrine glands, और जहां कहीं जैसे, edema भी हो रहा है, hemorrhages है, and especially the nutritive disturbances, because of disturbed hormones, Iodum, 30 C is the ideal to begin with, दोस्तों, 3rd very important medicine, is natural muriatic rum, Natmur, Natmur को 3rd number पे जरूर लिया, लेकिन, it is undoubtedly again, one of the best medicines, जहां कहीं, endocrine system disturbed है हमारा, वहां Natmur जरूर काम करेगी, for example, diabetes के patients में, Natmur के बहुत अच्छा रोल है, an excellent role, hyperthyroidism में Natmur, हम देते हैं, Addison disease में भी देते हैं, because of all these symptoms, great weariness and weakness, यह दो बहुत में बहुत बहुत सिंटम्स हैं, underline cause is Addison disease, Natmur will work wonders, 30C से start करें, यहां phosphorus की बात भी जूरूर करेंगे, जहां destructive metabolism हो रहा है, the underlying cause is Addison disease, phosphorus 30C, अच्छा यहां, ill effects of iodine, that is another cause, जहां नमक की मातर बहुत जादा यूज हो रही है, excess use of salt है, patient के अंदर, again phosphorus underlying Addison disease याद रखें, phosphorus 30C, आँ दोस्तों, now finally discussing silicia, a very important medicine, जहां कहीं organic changes होती है, na body में, silicia is a wonderful role to play, start with a small potency, silicia, और associate symptoms का भी ख्याल रखें, lack of vital heat रहती है, patient के अंदर, is a cold and chilly patient, ठांड बहुत पहसूस करता है, अच्छा, यहां से मुझे याद आया, organic changes लगर, बोड़ी में कहीं भी हो रही है, ideally we should begin with a small potency, अगर physical symptoms, उपर उभरते ही symptoms, देख रहे हैं, with underlying organic changes, structural changes हो रहे हैं, organ में change हो रहा है, तो we should always opt for low potency, I think in a couple of videos आगे न, maybe near future आगे बात करेंगे, potency की बात करेंगे, अलग से एक video डालेंगे, जिसमें न, थोड़ी understanding लेंगे, थोड़ी basic जानकारी रहेंगे, कि कौन से condition में क्या potency लेनी चाहिए, homepathy दभाएं, दोस्तो homepathy है, जुड़े रहें कुना न किये इसके साथ, for more such informational videos, आशा करतों आज का video कहीं न की आपको जुरू फाइदा पहुंचाए, see you soon, जल्दी मिलेंगे अगले वीडियो में, अपना ख्यार रखें, take care, God bless.